नमस्कार, मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह और आप देख रहे हैं Yugcharan. चलिए शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। अगले महीने से बीजेपी प्रदेश की चारों दिशाओं से यात्रा शुरू करने जा रही है। सबसे पहले यात्रा की शुरुआत पूर्वी राजस्थान से होगी। सवाई माधोपुर के त्रिनेत्र गणेश मंदिर से बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा यात्रा की शुरुआत करेंगे।
यात्रा के शुभारंभ के लिए पूर्वी राजस्थान को चुनना बीजेपी की विशेष रणनीति का हिस्सा है। यात्रा की शुरुआत पूर्वी राजस्थान से करके बीजेपी सियासी मैसेज देने की कोशिश कर रही है कि पूर्वी राजस्थान उसके लिए क्या मायने रखता है। दरअसल पिछले चुनाव में पूर्वी राजस्थान के पाँच में से चार जिलों में बीजेपी को एक सीट भी नहीं मिली थी। यात्रा के संयोजक पूर्व मंत्री अरुण चतुर्वेदी ने कहा कि हम जब भी किसी यात्रा की शुरुआत करते हैं तो गणेश पूजन से करते हैं। ऐसे में यात्राओं की शुरुआत भी त्रिनेत्र गणेश मंदिर से ही हो रही है। उन्होंने कहा कि पूर्वी राजस्थान में बेशक दो हज़ार अठारह में बीजेपी को एक सीट भी ना मिली हो, इस बार पूर्वी राजस्थान सहित पूरे प्रदेश में परिवर्तन की हवा ही नहीं तूफान चल रहा है। विधानसभा सीटों के लिहाजा से देखें तो बीजेपी पूर्व राजस्थान से सबसे कमजोर स्थिति में है। पूर्वी राजस्थान के पाँच में से चार जिले तो ऐसे हैं जहां पिछले चुनाव में बीजेपी का खाता भी नहीं खुला था। वहीं पूर्वी राजस्थान के पांच जिलों में से धौलपुर जिले में बीजेपी ने एक सीट जीती थी। यहां बीजेपी की टिकट पर शोभा रानी कुशवाहा जीतकर विधानसभा पहुंची थी। राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी को वोट देने पर बीजेपी ने उन्हें पार्टी से निष्कासित कर दिया था।
जम्मू-कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सत्तर को खत्म करने के खिलाफ दाखिल याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट में आज बारहवें दिन सुनवाई हुई।
इस दौरान केंद्र ने कोर्ट को बताया कि जम्मू-कश्मीर को दो अलग यूनियन टेरिटरी यानी जम्मू-कश्मीर और लद्दाख में बांटने का कदम अस्थायी है। जल्द ही दोनों केंद्र शासित प्रदेशों को फिर से मिलाकर एक राज्य बना दिया जाएगा। कोर्ट ने केंद्र से सवाल किया कि जम्मू-कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बनाने का कदम कितना अस्थायी है और उन्हें वापस राज्य का दर्जा देने के लिए क्या समय सीमा सोच रखी है, इसकी जानकारी दें। अट्ठाईस अगस्त को सुनवाई में कोर्ट ने आर्टिकल पैंतीस ए को नागरिकों के अधिकार का हनन करने वाला आर्टिकल बताया था। सी जे आई डी वाई डी चंद्रचूड़ ने कहा कि संविधान के अनुच्छेद पैंतीस ए के तहत जम्मू-कश्मीर के लोगों को विशेषाधिकार मिले थे, लेकिन इसी आर्टिकल के कारण देश के लोगों के तीन बुनियादी अधिकार छीन लिए गए थे। इस आर्टिकल की वजह से अन्य राज्यों के लोगों के कश्मीर में नौकरी करने, जमीन खरीदने और बसने के अधिकारों का हनन हुआ।
जापान ने चौबीस अगस्त को अपने फुकुशिमा न्यूक्लियर प्लांट से रेडियोएक्टिव पानी छोड़ने की शुरुआत की थी। इसके बाद से चीन और जापान के लोगों में तनाव है। अब चीन में मौजूद जापान के मिशंस और स्कूलों पर हमला हुआ।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी बिल्डिंग पर पत्थर फेंके गए हैं। इसके बाद जापान के प्रधानमंत्री फूमिया किशिदा ने नाराजगी जताई है। किशिदा ने कहा, चीन से लगातार उत्पीड़न की खबरें आ रही हैं। वहां हमारे दूतावास और स्कूलों पर पत्थर फेंके गए हैं।
मैं ऐसे हमलों की निंदा करता हूं। पीएम बोले, हमने मामले में चीनी एम्बेसडर को समन भेजा था। उनसे कहा गया था कि चीन के नागरिकों को गैर जिम्मेदाराना रवैया न अपनाने और शांति बनाए रखने के लिए कहें। चीन में जापानी बिल्डिंग्स पर हमलों के बाद सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इससे पहले टोक्यो ने चीन में रह रहे अपने नागरिकों को सतर्क रहने और सार्वजनिक तौर पर जापानी भाषा का इस्तेमाल न करने की सलाह दी थी। जापान के उप विदेश मंत्री मस्टाका ओकानो ने चीनी एम्बेसडर व्यू जिंघांगो से कहा, चीन को गलत जानकारी के जरिए अपने नागरिकों की चिंता बढ़ाने के बजाय उन्हें पूरे मामले के बारे में सही तरह से जानकारी देनी चाहिए, जिससे उनकी परेशानी खत्म हो सके। ओकाना ने कहा, फुकुशिमा न्यूक्लियर प्लांट से पानी छोड़े जाने के बाद से जापानी लोगों ने लगातार धमकी भरे फोन कॉल रिसीव किए हैं। हालात सुधरने के बजाय खराब हो रहे हैं। इससे पहले चीन ने चौबीस अगस्त को रेडियो एक्टिव पानी छोड़ने की शुरुआत होने पर जापान से सभी सी फूड के इंपोर्ट पर बैन लगा दिया था।
महाराष्ट्र के नागपुर स्थित राष्ट्रसंत तुकोजी महाराज यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स को जनसंघ, भाजपा और राम जन्मभूमि का इतिहास पढ़ाया जाएगा। सिलेबस में कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस का इतिहास हटा दिया गया है।
नागपुर यूनिवर्सिटी के अभ्यास मंडल कमेटी में बहुमत से फैसला लिया गया है। अभ्यास मंडल के अध्यक्ष डॉक्टर श्याम कोरटी ने इसकी पुष्टि की। उन्होंने बताया कि यूनिवर्सिटी के एम ए सेकेंड ईयर के सिलेबस में बदलाव किए गए हैं। अगले सत्र से हिस्ट्री की बुक में स्टूडेंट्स को भाजपा की स्थापना से लेकर साल दो हज़ार तक पार्टी के विस्तार की जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा उन्नीस सौ अस्सी में दो हज़ार के बीच राम जन्मभूमि के आंदोलन के बारे में भी बताया जाएगा। हालांकि नागपुर यूनिवर्सिटी में ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। इससे पहले साल दो हज़ार उन्नीस में यूनिवर्सिटी ने बी ए सेकेंड ईयर के सिलेबस में आर एस एस के राष्ट्र निर्माण में भूमिका का चैप्टर जोड़ा था। इसके लिए नेचर ऑफ मॉडरेट पॉलिटिक्स और rise and growth of communalism chapter को हटाया गया था।
लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में भाजपा को सत्ता से बाहर करने के लिए विपक्षी गठबंधन Indian National Development Inclusive Alliance की तीसरी बैठक इकतीस अगस्त और एक सितंबर को मुंबई के ग्रैंड हयात होटल में होने वाली है।
इस बीच एन डी ए की महाराष्ट्र यूनिट ने भी इसी दिन यानी एक सितंबर को मीटिंग करने की घोषणा की है। हालांकि इसमें महाराष्ट्र सरकार में शामिल एकनाथ शिंदे गुट, शिवसेना, भाजपा और अजीत पवार का एन सी पी गुट भी शामिल होगा। एन सी पी में फूट के बाद एक तरफ जहां शरद पवार विपक्षी गठबंधन की बैठक में शामिल होंगे, वहीं उनके भतीजे और महाराष्ट्र के डिप्टी सी एम अजीत पवार का गुट सत्ता पक्ष के साथ बैठक करेगा। एन सी पी अजीत पवार के गुट में विधायक सुनील तटकरे ने मंगलवार को इसकी जानकारी दी। विपक्षी गठबंधन I N D I A के नेता इकतीस अगस्त को मुंबई में जुटेंगे। इस दिन महाराष्ट्र के पूर्व सी एम उद्धव ठाकरे गठबंधन के नेताओं के लिए डिनर होस्ट करेंगे। इसके अगले दिन सुबह ग्यारह बजे से बैठक शुरू होगी। इसमें छब्बीस दल शामिल होंगे। वहीं कांग्रेस ने दावा किया कि अठारह जुलाई को दिल्ली में एन डी ए की हुई बैठक में शामिल नॉर्थ ईस्ट के कुछ दल भी विपक्षी गठबंधन I N D I की बैठक में शामिल होंगे।
ऐसी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और यूं ही बने रहिए Yugcharan के साथ।